हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस चैनल SAJJU's Classes में। उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती को लेकर जिस तरह से मजाक बनाया जा रहा है वो काफ़ी दुखद है और कहीं ना कहीं एजुकेशन सिस्टम, यूथ और इन सब के लिए ये बहुत ही घातक है। जिस तरह से 23 दिसंबर को रिज़ल्ट आने के बाद याची गैंग जिस तरह से एक्टिव हुए हैं, उसको देखकर यही लग रहा है कि वो इस भर्ती को सिर्फ फ़साना चाहते हैं, उनका मकसद और कुछ नहीं है। जो केस 2022 में, 2023 में सिंगल बेंच, डिवीज़न बेंच से डिस्पोज हो चुका था, उसको supreme court पहुंचा दिया गया है। एक क्वेश्चन आपका विंध्याचल वाला था जो कि सिंगल बेंच में डिस्पोज हो चुका था, खारिज हो चुका था। उस केस को डिवीज़न बेंच में लाया गया है और इसलिए नहीं कि उनको न्याय चाहिए, उनको डिवीज़न बेंच में इस केस को डिस्पोज करवा करके supreme court पहुंचना है, जहां पे अमानुल्लाह खान सर ने इन लोगों को मौका दे दिया है इस वैकेंसी पर स्टे लगाकर। तो देखिए यहाँ पर जो विंध्याचल वाला प्रश्न है वो डिवीज़न बेंच में स्पेशल अपील 477 ऑफ 2024 के आ, नंबर पर है ये। इसका जो स्पेशल अपील नंबर है वो 477 ऑफ 2024। इसके जो पिटिशनर हैं आपको पता है वो मुकेश कुमार जी, यहाँ पे आप नाम देख सकते हैं मुकेश कुमार, जिनके वकील हैं जितेंद्र राणा और अरविंद कुमार यादव, और रिस्पोंडेंट में स्टेट ऑफ यूपी। और देखिए यहाँ पे चौथे नंबर पर आपको दिखाई देगा कृष्ण प्रताप पटेल। कृष्णा पटेल इसमें क्या है, रिस्पोंडेंट हैं स्टेट ऑफ यूपी, और एडवोकेट जो हैं सिद्धार्थ सिंघल सर होंगे हमारे। तो ये हो गया इस केस का जो है डिटेल। कोर्ट नंबर 40 में लगा हुआ है ये और सीरियल नंबर 36 पर फ्रेश लिस्ट में है। तो अगर आप इसकी काज लिस्ट देखेंगे तो वो भी आ चुकी है और मैं यहीं पे इसको भी ऐड कर दिया हूँ। <clears throat> ये आपका आइटम नंबर 36 और Mukesh Kumar versus state of Uttar Pradesh, और इसमें इनके एडवोकेट हैं अरविंद कुमार यादव एंड जितेंद्र राणा। हमारी तरफ से सिद्धार्थ सिंघल सर, रमेश कुमार तिवारी। ठीक है, तो ये पूरा इन्फॉर्मेशन है इस क्वेश्चन का, विंध्याचल वाले प्रश्न का, जो कि सिंगल बेंच से खारिज हो चुका था। और आपने देखा होगा न्यूज़पेपर में तमाम सारी बातें उठी थी कि ये जो है, ये जो डिसीज़न है नज़ीर बनेगा, लेकिन किसी भी डिसीज़न का, किसी भी न्याय का, इवन न्यायपालिका का ही कोई रिस्पेक्ट नहीं है इस इंडिया में। और आजकल के जो स्टूडेंट्स हैं उनको अपना फ्यूचर बनाने में उतना इंटरेस्ट नहीं है जितना किसी और का बना बनाया फ्यूचर बर्बाद करने में। तो ये है इन जो षड्यंत्रकारी हैं उनकी ये रणनीति है और इस रणनीति के तहत इन लोगों ने विंध्याचल वाले प्रश्न को भी घसीट कर डिवीज़न बेंच में ले गए। और डिवीज़न बेंच में ले जाने का कारण मैं आपको फिर से बता दे रहा हूँ, इनको जस्टिस नहीं चाहिए, ये सिर्फ वैकेंसी को डिले कराना चाहते हैं और फंसाना चाहते हैं, ठीक है। तो आप लोग इनकी चाल को समझ के लीजिए और हर फ्रंट पर, हर जगह पे आप लोग यूनाइट रहिए। अगर आप लोग यूनाइट नहीं रहेंगे तो ये वैकेंसी कभी क्लियर नहीं होने वाली है और आपका कभी भला नहीं होगा, ठीक है। तो बस यही इन्फॉर्मेशन थी। Thank you.